यहाँ तक सबको क्लियर था ना? यहाँ तक हमने काम करा था, फिर लाइट कट गया था तो फिर हम सिस्टम शट डाउन करके निकल लिए थे घर, क्यों, यही हुआ था ना?
हाँ सर।
चलिए जी, तो इसके आगे पढ़ लें आप। आगे क्या पढ़ना था मेरे को तो पता ही नहीं है, कोई बात नहीं, इसको बड़ा करते हैं, यहाँ ऐड स्टूडेंट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। अच्छा, इधर ये सब डालेंगे और फिर जो है जैसे ही बंद करेंगे तो यहाँ पे भी एक ग्रिड व्यू कंट्रोल ले लाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जैसे ही ग्रिड व्यू कंट्रोल आएगा वैसे ही जो है स्टूडेंट का सारा डेटा यहाँ पे हम दिखा देंगे।
सर वो एड स्टूडेंट का क्लिक करते हैं ना, तो जो ये खुलता है, हम लोग में नहीं खुलता है सर ये।
हाँ, आप लोग में नहीं खुलता है, खुलना चाहिए आप लोग में भी। आप लोग मेहनत करके मन से नहीं बनाए होंगे, क्यों, आप लोग ध्यान से नहीं बनाए होंगे, तो इसलिए अब की बार ध्यान से बनाइएगा तब आप लोग में भी खुलेगा।
सर उसका कोई कोड लगा है क्या?
हाँ, लगाए हैं कोड, बिल्कुल कोड लगा है, बगैर कोड के यहाँ कुछ नहीं होता है।
दिखाइए सर, दिखाइए
ऐड स्टूडेंट पे डबल क्लिक किया तो फिर ये वाला कोड मैं लगा दिया हूँ यहाँ पे, तब जो है वो खुल जाता है, ठीक।
सर।
हम्म
जो आप कैंसल और उसके लिए आप किए हैं वो तो हम लोग में नहीं है आइकन।
क्या क्या मैं कर रहा हूँ?
ऐड और कैंसल के लिए किए हैं ना आइकन।
अच्छा ये वाला, हाँ
हाँ सर, वो तो हम लोग में नहीं है, तो कैसे करेंगे?
आप में नहीं है तो आप लोग उसके जगह पे दो ठो बटन ले लीजिए, उसमें लिख दीजिएगा ओपन इमेज क्लोज इमेज लिख दीजिएगा बटन पे, ठीक। हाँ, जरूरी नहीं है कि आप भी बटन ही लें, ठीक है। मतलब आप भी आइकन ही लगाए, मेरे पास था तो मैंने लगा दिया, नहीं होता तो नहीं लगाता, ठीक है। सिंपल, बहुत हम लोग कर लिए टाइम पास। तो अब क्या करेंगे कि इन सब का डेटा हम कहाँ सेव करेंगे, database A double C E S S में, मतलब कहाँ, access में, ठीक। तो ओपन कर लेता हूँ मैं access और इसको करता हूँ ऊपर ब्लैंक डेटाबेस में क्लिक करते कर देता हूँ और यहाँ लिख देता हूँ क्या, माई डीबी, मतलब मेरा डेटाबेस, ठीक। ये डॉक्यूमेंट्स नाम के फोल्डर के अंदर सेव होगा, ठीक। मैं इसको क्रिएट कर दूंगा और क्रिएट करने के बाद क्या करूंगा, राइट क्लिक कर दूंगा, कर दूंगा डिजाइन व्यू, ठीक है जी। यहाँ पे लिख दूंगा स्टूडेंट, ठीक। और फिर मैं क्या कर लूंगा, इसको कर दूंगा ऐसे, इसको विंडोज बटन दबा के डाउन एरो दबा लूंगा, ये छोटा और इसको ऐसे सेलेक्ट कर लिया हूँ मैं, ठीक है, और इसको ले लाऊंगा मैं इधर, तो मेरे को इधर फील्ड दिखाई देगा, ठीक है। तो मैं क्या क्या स्टोर करूँगा जी, एफ नेम है तो एफ एफ नेम कर लूँगा जी, ठीक है। टेक्स्ट डेटा होगा फर्स्ट नेम में, फिर लास्ट नेम है तो एल नेम कर दूंगा जी, ठीक है। फिर फाद आए
सर इन नेम मतलब इन नेम मतलब I name मतलब।
आई नहीं है वो एल है, एल नेम माने लास्ट नेम हो गया, ठीक है। फादर नेम हो गया, ठीक है, टेक्स्ट ले लिया। फिर मदर नेम ले लूँगा मैं, ठीक है, ये ले लिया। डेट ऑफ बर्थ ले लूँगा मैं, डी ओ बी। इसमें मैं क्या ले लूँगा, डेट टाइम सेलेक्ट कर लूँगा इसमें, क्योंकि यहाँ डेट टाइम लिया है ना हम डेट टाइम पिकर कैलेंडर में। अब डेट ऑफ बर्थ के बाद लिख लूँगा, ले लूँगा डेट ऑफ एडमिशन, इसमें भी ले लूँगा जी मैं डेट टाइम पिकर, ये डेट टाइम पिकर कह रहा हूँ, डेट टाइम ले लूँगा, ठीक है। फिर यहाँ पे मैं क्लास ले लूँगा जी, ठीक है। क्लास की जगह पे कोर्स ले लेता हूँ, U R S E course.
Sir double C होगा।
अच्छा डबल सी हो गया, क्या करें। कोर्स के बाद यहाँ पे जेंडर भी ले लेते हैं, ठीक है। जेंडर में भी टेक्स्ट ही ले लेता हूँ मैं, मेरे को लेना तो चाहिए बिट वैल्यू कुछ ले लेना चाहिए, लेकिन मैं अभी टेक्स्ट ही ले ले रहा हूँ, ठीक है। बिट वैल्यू वन टू भी स्टोर कर सकते थे इसमें, लेकिन मैं बहुत ही आसान तरीके से बना के बता रहा हूँ आप लोगों को, बहुत ज़्यादा नॉर्मलाइजेशन वगैरह करके नहीं बता रहा हूँ आप लोगों को मैं, ठीक है। फिर उसके बाद क्या बचता है जी, एक तो इसके बाद बचता है फोटो, ठीक। फोटो के लिए मैं कॉलम अभी बना देता हूँ जी, ठीक है, कॉलम अभी बना देता हूँ, लेकिन फोटो जो है अभी तुरंत स्टोर नहीं करूँगा। फोटो के लिए हमको कुछ और काम करने पड़ेंगे स्टोर करने के लिए, और फोटो स्टोर करने के लिए हमको क्या करना पड़ता है जी, ओ एल ई ऑब्जेक्ट लेना पड़ेगा, ठीक। ओ एल ई ऑब्जेक्ट क्या करता है, ओ एल ई ऑब्जेक्ट इस तरह का डेटा टाइप है जिसमें ब्लॉब डेटा जो है रखा जाता है। ब्लॉब डेटा मतलब क्या, बी ओ एल ब्लॉब करके कुछ होता है इसका स्पेलिंग, ठीक है। ब्लॉब माने क्या, बाइनरी लार्ज ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो यही होता है जी ब्लॉब डेटा। इसमें ऑडियो रख सकते हैं आप, वीडियो रख सकते हैं, फोटो रख सकते हैं, जो मन करे तो उन रख लो यार, क्या रखा है। मैं फोटो रख रहा हूँ, आप लोग गाना वीडियो रख लेना।
मान्यता यह है कि एक जी बी तक इसमें रखा जाता है, ठीक है, रख लेना आप लोग भी, ठीक है। अब मैं इसको कर देता हूँ साइज में बड़ा, ठीक है। ये देखिए यही मैं डेटा टाइप लिया है मैंने, कर दूंगा इसको कंट्रोल एस से सेव, और फिर इसको मैं क्या कर दूंगा जी, सेव। अच्छा सेव तो कर ही दिया था, कर दूंगा क्लोज, बंद हो जाओ भाई, अब तुम्हारा काम खत्म हो गया। ये देखिए हो गया ये सब, हो गया ना ये सब। चलिए जी हो गया ये सब। इसको सिंपली मैं बंद कर दूंगा इधर से, ठीक है जी। बंद करने के बाद इसको मैं कर लूंगा ऐसे। अब मेरे को क्या करना है, बिना समय बिताए, ठीक, क्या करना है हमको, बिना समय बिताए बस इस सेव बटन पे जैसे ही क्लिक करें तो इन सब का डेटा क्या हो, सेव हो जाए।
छः सौ
कहाँ सेव हो जाए,
अच्छे से।
access में सेव हो जाए, ठीक। कैसे सेव हो जाए, बिना समय बिताए सेव हो। तो हम क्या करेंगे जी, बिना समय बिताए कोड लिख देंगे, ठीक। हम क्या चाहते हैं कि बिना समय बिताए सेव हो जाए, तो क्या करेंगे, बिना समय बिताए कोड लिख देंगे। तो क्या समय बिता करके कोड लिखेंगे तो क्या समय बिता करके access में स्टोर होगा?
नहीं सर।
नहीं, फिर भी बिना समय बिताए ही स्टोर कर देगा, ठीक है। हमको कहाँ पे कोड लिखना है, यहां पे कोड लिखना है, insert data, ठीक, यहीं पे हमको कोड लिख देना है जी, ठीक। insert data नाम का मैंने सब रूटीन बनाया और यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, कॉल, ठीक। इसको कॉल कैसे करूंगा जी, यहाँ पे तो मैंने कॉल कर ही दिया, अब यहाँ पे क्लिक करके मैं चाहूँ तो जनरेट कर सकता हूँ सब रूटीन। वो जनरेट होकर के कहाँ गया होगा जी, नीचे ही कहीं गया होगा, खोजते हैं क्यों। ये देखिए सबसे नीचे आखिरी में इधर जनरेट होकर के आ गया है। लेकिन आप लोग जनरेट नहीं करिएगा, तब आप लोग क्या करिएगा, तो आप लोग ऐसे करिएगा, सब रूटीन मेथड का नाम लिखिएगा, फिर एंटर मारिएगा, एंड सब आ जाएगा। इसी के अंदर हम लोग क्या करेंगे, कोड लिखेंगे, राइट। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा हमको, कनेक्शन स्ट्रिंग बनाना पड़ेगा। उसके लिए क्या करेंगे जी, dim C O N N connection as new O L E, O L E लिखने के पहले मैं क्या कर दूं, O L E D B connection. चलिए जहां तक मुझे स्पेलिंग याद है कि शायद सही होगा जी, ठीक है, नो प्रॉब्लम जी। मैं नेम स्पेस पहले इंपोर्ट कर लेता हूं, तब अपने आप सजेशन आ जाया करेगा। नेम स्पेस का इंपोर्ट करना है यहाँ पे जी, इंपोर्ट लिखिएगा आप लोग पहले, फिर क्या लिखेंगे जी, system dot data dot O L E D B, ठीक है। दिमाग खराब कर दिया ये मेरा,
सर ये करता है लाइट।
O L E D B के बाद लिख दूंगा मैं डेट, लिख के मैं क्या करूंगा जब दिखाई नहीं देगा आप लोगों को, तो मैं इतना से ही छोड़ देता हूं इसको, ठीक है। बाकी लाइट आएगा तो देखते हैं जी क्या होता है। चलिए जी रिज्यूम हो गया ना। चलिए तो ये इतना काम मैंने कर दिया था, ठीक है। इतना तक समझ में आ गया है आप लोगों को, आ गया है तो बड़ा अच्छा है जी, आप लोग ज्ञानी लोग हैं, ठीक है। न्यू लिखने के बाद क्या करूंगा मैं, O L E O L E connection, और यहाँ पे मैं कर दूंगा ऐसे। अब ओ एल ई कनेक्शन के अंदर क्या चाहिए जी, कनेक्शन स्ट्रिंग चाहिए होता है, ठीक। इसको मैं ऐसे अगर करूं तो ये देखिए बोल रहा है connection string as a string, मतलब स्ट्रिंग टाइप में आप कनेक्शन स्ट्रिंग दो, या फिर यहाँ पे ऐसे भी करके डॉट लगा के दे सकते हैं जी कनेक्शन स्ट्रिंग, ऐसे ऐसे भी दे सकते हैं हम कनेक्शन स्ट्रिंग, लेकिन मैं ऐसे मजा नहीं आता है मेरे को ऐसे देने में, मैं यहीं पे पास कर दूंगा क्या, कनेक्शन स्ट्रिंग। तो कैसे बनाया जाता है कनेक्शन स्ट्रिंग आप सब लोग जानते हैं, आप सब लोग ज्ञानी व्यक्ति हैं। तो आइए किधर पे, connect to database, ठीक है। फिर कहाँ पे जाइए, access database, कंटिन्यू कर दीजिए, ठीक है। कनेक्शन स्ट्रिंग हम निकाल लेंगे जी। फिर बोल रहा है कि चॉइस करो जी डेटाबेस किधर है, मैं बोल दिया ठीक है बता देता हूँ, डॉक्यूमेंट के अंदर जाना और इधर पे क्या होगा माई डेटाबेस, और इसको ओपन कर लेना जी, सारा काम बन जाएगा, ठीक। टेस्ट कनेक्शन पे आप लोग जब क्लिक करेंगे तो बोल देगा सक्सेसफुल कनेक्शन बन गया है। मैं एडवांस में जाऊंगा, ठीक है, और यहाँ पे क्लिक करूंगा और क्या दबाऊंगा जी, होम बटन, तो मेरा कर्सर आ जाएगा होम पे, और फिर शिफ्ट दबा के एंड बटन दबाऊंगा तो आखिरी तक सेलेक्ट हो जाएगा। फिर मैं क्या करूंगा, कंट्रोल दबा के सी दबा लूंगा, या फिर क्या करूंगा राइट क्लिक करके इधर से कर लूंगा कॉपी, और इन सब को क्या कर दूंगा स्केप बटन दबा के कैंसिल कर दिया हूं मैं, कैंसिल किया हूं ना, ओके नहीं किया हूं। यहाँ पे डाल दिया उसी कनेक्शन स्ट्रिंग को। ये आपके केस में अलग हो सकता है जी, मेरे केस में अलग है, ठीक है। चलिए हमारा कनेक्शन स्ट्रिंग बन के रेडी हो गया। तो यहाँ पे मैं कमेंट करके लिख दूं C R E A T create C O N N connection, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे जी, कमांड बनाएंगे। सी ओ यहाँ पे लिख देता हूं मैं C R E A T create C O M M A N D create command. Create command के लिए क्या करना पड़ेगा जी हमको, डीम लिखेंगे, फिर सी एम डी लिख देंगे, फिर एच लिख देंगे, फिर न्यू लिख देंगे, फिर क्या लिख देंगे, O L E D B command. अब कमांड को क्या क्या चाहिए होता है जी, ये कमांड खुद बताएगा हम लोगों को। ऐसे मैंने किया, अब यहाँ पे ऐसे किया तो ये बोल रहा है command text as a string के फॉर्म में दे दो। फिर दूसरे बार मैं क्लिक किया तो ये क्या बोल रहा है, कमांड टेक्स्ट एज स्ट्रिंग, फिर यहाँ पे लिखा है कॉमा, फिर बोला है कनेक्शन एज अ Data dot O L E D B dot O L E D B connection. ये देखिए इसको पढ़िए, O L E D B connection बोल रहा है ना, मतलब इसको मांग रहा है। O L E D B connection का बना हुआ है वेरिएबल, ये ऑब्जेक्ट बना है कौन नाम का, वही कौन यहाँ पे मांग रहा है। तो पहला में हम क्या देंगे देंगे जी सी एम डी कमांड दे देंगे, दूसरा में क्या दे देंगे कनेक्शन। ठीक है जी, बड़ा आसान काम है, दुनिया का सबसे आसान काम है ये। क्यों आपको नहीं लगता दुनिया का सबसे आसान काम है? अच्छा चलिए जी, नहीं लगता तो आप लोग और प्रैक्टिस करिए। इंसान हो या हथियार, काम तभी करता है जब तक कि जंग ना लगा हो। इसलिए आप लोग भी बार बार प्रैक्टिस करिए, इतना बार प्रैक्टिस करिए कि प्रैक्टिस उब जाए और कहे साहब अब छोड़ दो, बकस दो अब। <laughs> ठीक है, चलिए जी आगे। लेकिन क्या करना है मैं तो भूल गया। अच्छा यहाँ कमांड लिखना है अब, ठीक है। कैसे कमांड लिखेंगे जी, इंसर्ट। तो आप लोग डेटाबेस में डेटा इंसर्ट करने का कोड लिखना जानते हैं ना? नहीं जानते? मैं बताता हूं आप लोगों को। मैं फिर से खोलूंगा my computer, इधर पे जाऊंगा डॉक्यूमेंट्स में, फिर इधर पे आऊंगा माई डीबी किधर है, इधर ही कहीं होगा माई डीबी। इसको मैं करूंगा कैसे, ओपन कर लूंगा जी इसको। ओपन करने के बाद मैंने क्या कर लेगा कि इधर कुछ है, सीधा ओपन क्यों नहीं कर देता हूं मैं, मेरा दिमाग खराब हो गया लगता है आज। इसको मैं कर दूंगा राइट क्लिक, कर दूंगा ओपन। ओपन में इतना इतना कॉलम है जी, है ना। मैं खोलता हूं नोटपैड, नोटपैड खोलने के बाद ऐसे नोट लिख के ऐसे कर दूंगा जी। तो सबसे पहले हमको क्या लिखना पड़ेगा, डेटाबेस में डेटा इंसर्ट करना है तो कोड लिखना पड़ेगा इंसर्ट इनटू, फिर उसके बाद टेबल नेम। टेबल नेम हमारा क्या है, स्टूडेंट, तो मैं लिख दूंगा जी स्टूडेंट, ठीक। यहां पे आएगा टेबल नेम, ठीक। टेबल नेम के बाद हमको यहाँ पे कॉलम देना होगा। हम कॉलम अगर नहीं भी देंगे तो भी डेटाबेस में इंसर्ट हो जाएगा, लेकिन कॉलम नहीं देंगे इसका मतलब है कि हम सारे कॉलम में डेटाबेस इंसर्ट कर रहे हैं, डेटा इंसर्ट कर रहे हैं। लेकिन सारे कॉलम में हमें डेटाबेस डेटा इंसर्ट नहीं करना है। जैसे कि एक आईडी है, आईडी में हम डेटा नहीं इंसर्ट करेंगे, बल्कि आईडी जो है अपने आप वन टू थ्री जो है ले लिया करेगा, राइट, ठीक है जी। तो हम यहाँ पे कॉलम में पहले देंगे एफ नेम, फिर कॉमा में क्या दे दूंगा एल नेम, फिर कॉमा दे करके क्या दे दूंगा जी फादर नेम, फिर कॉमा दे के क्या दे दूंगा जी मदर नेम, ठीक है। फिर कॉमा दे करके मैं क्या दे दूंगा जी डी ओ बी, फिर कॉमा दे के क्या कर दूंगा डी ओ ए माने डेट ऑफ एडमिशन। बस इतना ही है ना, और भी कुछ है, और भी है, कोर्स है, जेंडर है,
और है सर।
कोर्स है, जेंडर है, राइट। तो चलिए जी हम आखिरी में इधर कॉमा देंगे, C O U R S E। ये वाला जो कॉलम का स्पेलिंग है और यहाँ पे जो कॉलम का स्पेलिंग है ये एकदम सेम होना चाहिए। अगर सेम नहीं होगा तो डेटाबेस बुरा मान जाएगा, कहेगा तुम मेरा बेइज्जती कर दिया, हम डेटाबेस में डेटा इंसर्ट नहीं करेंगे। ठीक, कोर्स लिखे, फिर स्पेस दिए, फिर लिख दिए हम जेंडर। ठीक,
सर फोटो
फोटो के लिए हम करेंगे, थोड़ी देर में करेंगे, फोटो में थोड़ा अलग टाइप से स्टोर करना पड़ेगा हमको। ठीक है, तो सबसे पहले हमको क्या कर लेना है जी, सबसे पहले इंसर्ट लिखना है, फिर इंटू लिखना है, फिर स्टूडेंट लिखना है, फिर इंसर्ट इनटू स्टूडेंट, फिर ये लिख देना है कॉलम का नेम। कॉलम का नेम लिखने के बाद क्या करना है, स्पेस देना है, फिर लिखना है V A L U E S, value लिखना है। और वैल्यू के बाद क्या करना है हमको जी, अगर स्ट्रिंग हमें इंसर्ट करना है तो डबल कोट के अंदर लिखेंगे, और अगर नंबर स्टोर करना है तो ऐसे ही लिख देंगे बिना कोट के। ठीक, फिर कॉमा, फिर सिंगल कोट में ऐसे ही स्ट्रिंग इंसर्ट होता है। ठीक है जी, अब हमें क्या करना पड़ेगा, कॉमा, फिर कॉमा, यहाँ पे आ जाएगा फर्स्ट नेम है, फिर यहाँ पे आ जाएगा लास्ट नेम।
सर सिंगल शॉट में लिखना है।
हाँ, सिंगल कोट में ही यहाँ पे इंसर्ट होगा। फिर सिंगल कोट में कर देता हूँ जहाँ पे फादर नेम आएगा, फिर कॉमा देके सिंगल कोट कर दिया मतलब मदर नेम आएगा, फिर कॉमा दे करके सिंगल कोट कर दिया, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा, फिर कॉमा करके सिंगल कोट किया मतलब डेट ऑफ एडमिशन आ जाएगा, फिर कॉमा करके सिंगल कोट कर दिया मतलब कोर्स आएगा, कोर्स ही है ना, मतलब कोर्स आ जाएगा, फिर कॉमा करके जेंडर कर दिया मतलब क्या आ जाएगा, कुछ नहीं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, हमने ठीक ठाक लिखा है। तो ये हमारा क्वेरी जो है वो बन के रेडी हो गया है जी। ठीक, ऐसे ही डेटाबेस में हम डेटा इंसर्ट करते हैं जी। अब आता हूँ visual basic में। हमको visual basic में क्या करना होगा जी, क्या करना होगा visual basic में, मैं पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है मैं कुछ भूल रहा हूँ, देखते हैं, भूल रहा हूँ तो देखा जाएगा आगे पीछे। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने डबल कोट के अंदर जो है ये सब बैक स्पेस मारा, ये यहाँ पे ये आ गया। ठीक, क्या करेंगे हम कि सीधा इसको कर देंगे ऐसे। ठीक, इसको कर देंगे पूरा डिलीट, कर दूं कि ना करूं डिलीट, मैं सोच रहा हूं पैरामीटराइज क्वेरी इस्तेमाल करूं या नहीं करूं, नो प्रॉब्लम। मैंने यहां पे ऐसे कर दिया, ठीक। इसके बाद हमको क्या करना पड़ेगा, वैल्यू सेट भी तो करना पड़ेगा कि जेंडर के लिए डेटा कहां से आएगा, कोर्स के लिए कहां से आएगा, डेट ऑफ एडमिशन के लिए कहां से आएगा। क्यों, डेटा कहीं से तो आएगा ना। तो डेटा कहां से आएगा जी, मैं बताता हूं कहां से आएगा। C M D dot add C M D dot add parameter with value करके होता है कोई फंक्शन, हम उसको कर लेंगे क्या, कॉल। लेकिन add dot C M D dot command text में भी दे सकते हैं हम इस कमांड को, कमांड टेक्स्ट में जाके दे देंगे इस वाले कमांड को। ये जो कमांड मैं इंसर्ट इनटू का लिखा हूं ना, अगर यहां आप नहीं देना चाहते तो कमांड टेक्स्ट में भी ऐसे डबल कोट करके आप दे सकते हैं, पर मैंने ये नहीं करा है, ठीक है। C M D dot add parameter, अच्छा हाँ ऐसे किया जाता है, parameter come C M D dot parameters dot add with value method है, ठीक है। इसमें हम दे देंगे जी वैल्यू, ठीक। यहां पे बोल रहा है parameter name as a string, तो हमें यहाँ पे पैरामीटर का नेम देना पड़ेगा। यहाँ पे पैरामीटर का नेम हमें एट the rate लगा करके एफ नेम दे देते हैं जी, ठीक है। फिर कॉमा करेंगे, फिर वैल्यू, वो वैल्यू आएगा कहाँ से, तो वैल्यू कहाँ से आएगा जी, F F name dot T X T text से, ठीक। समझ गए आप लोग। ये मैंने अपने से नाम कुछ भी ले लिया है एट the rate लगा करके, ठीक। और यहां पे ये कौन सा नाम लिया, एक कंट्रोल का नाम है, जो कंट्रोल ये एफ नेम है इसका नाम है, ठीक। समझ में आ गया होगा आप लोग को। मैं इसी को क्या करूंगा जी, कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट, ठीक। एफ नेम के जगह पे कर दूंगा एल नेम, ई यहां पे भी ऐसे ही कर दूंगा जी, ठीक है। यहां पे कर दूंगा जी फादर नेम, ठीक है जी। यहां पे भी वैसे ही कर दूंगा फादर नेम, ठीक है। फिर C M D dot dot parameters C M D dot parameter dot add. Add से भी होता है, ये जो ऐड फंक्शन आप देख रहे हैं इससे भी पैरामीटर ऐड किया जाता है, पर मैं उसका इस्तेमाल अभी ना करके ऐड विथ वैल्यू कर रहा हूँ इस्तेमाल, ये आप लोगों को ज़्यादा आसान लगेगा। At the rate mother name, ठीक, comma mother name dot T X T text, ठीक। आप चाहो तो टेक्स्ट डॉट ट्रिम भी यहाँ पे पास कर सकते हो। ट्रिम का मतलब क्या है वो मैंने बताया था ना आप लोग को। ये ट्रिम का क्या मतलब है जी, बताएंगे आप लोग? क्यों? आखिरी में जो यहाँ पे मैंने ट्रिम भी लिख दिया है डॉट टेक्स्ट के बाद, उसका मतलब आप लोग बताइए, नहीं बताओगे? मदर नेम के बाद क्या है यार, date of birth, date of admission, date of birth comma date of birth. Date of birth क्या है? ये डेट टाइम पिकर है, राइट। तो डेट टाइम पिकर से डेटा कैसे निकाला जाता है? डेट टाइम पिकर का पहले नाम आप लोग लिखेंगे, फिर उसके बाद डॉट वैल्यू लिखेंगे, तो डेट टाइम से निकल जाएगा आपका पूरा डेट और टाइम। और वैल्यू पे डॉट लगाएंगे तो अगर आप यहाँ पे सिर्फ डेट लिखेंगे तो डेट आ जाएगा, डे लिखेंगे तो डे आएगा, ठीक है। मैं सिर्फ डेट लिखता हूं, तो इतना लाइन लिखने से क्या हो जाएगा जी, डेट टाइम कंट्रोल से आपका डेट निकल के आ जाएगा जो आप डेट सेलेक्ट किए रहेंगे। समझ में ये चीज आया या नहीं आया आप लोगों को? अगर आया तो आगे मैं बढ़ूंगा, नहीं आया तो मैं प्रैक्टिकल करके दिखा दूंगा। तो बताइए आप लोग, समझ में आया कि नहीं आया ये लाइन? नहीं आया? आया। मैं इसको कॉपी करता हूं जी, ठीक है। और मैंने कहा इंसर्ट मेथड कॉल करा था यहाँ पे, इस इंसर्ट मेथड को थोड़ी देर के लिए मैं कमेंट करता हूं ऐसे, ठीक है, या ना करके मैं ऊपर आता हूं, मैसेज बॉक्स मैंने लिखा, ठीक है, और यहाँ पे ऐसे मैंने कर दिया, ठीक। डेट टाइम डॉट वैल्यू करूंगा तो क्या आएगा आप लोग देखिएगा। ऐड स्टूडेंट करा मैंने, ये डेट ऑफ बर्थ है, मैंने सेलेक्ट कर लिया बीस तारीख, मैंने सेव पे क्लिक करा, ठीक। तो देखिए बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस आ रहा है यहाँ पे, मैंने इसको करा,
टाइम भी आ गया।
हाँ टाइम भी आ गया, तो डेट और टाइम दोनों आता है। और वैल्यू के बाद डॉट डेट मैं कर दूंगा तो क्या आएगा, डेट आएगा जी।
यहाँ पे मैं आऊँगा, ठीक है, यहाँ पे आऊँगा, सिलेक्ट, ये टाइम हो गया, यहाँ पे आया, ये देखिए अब सिर्फ डेट आया है। चलिए जी, तो यही डेट टाइम पिकर से डेटा ऐसे निकाला जाता है। समझ गए आप लोग, समझ में आ गया ना? चलिए जी, मैं कंट्रोल एंड दबा के आखिरी में आ गया और इसी को मैंने फिर से इधर कॉपी पेस्ट कर लिया, कंट्रोल जेड दबा देता हूँ। ये देखिए, ये तीन बार कॉपी पेस्ट मार दिया हूं मैं इसको, ठीक है। अब यहाँ पे डेट बी के जगह पे ए लिख देता हूँ, यहाँ पे भी बी के जगह पे ए लिख दिया, तो डेट ऑफ एडमिशन हो गया ये वाला।
जी।
अब उसके बाद जेंडर है ना, कोर्स है,
नहीं, कोर्स है सर।
कोर्स है ना, हाँ कोर्स है, तो C O U R S E course हो गया जी।
जी।
अब कोर्स में वैल्यू कहाँ से आएगा, C O U R C O U R S E, course का क्या नाम है मैं भूल गया, ये वाला कोर्स है ना, इसका नाम क्या है जी, मैं प्रॉपर्टी चेक करता हूँ इसका,
Combo box.
Combo box class इसका नाम है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा जी, combo box class dot selected, क्या लिखूंगा, सेलेक्टेड आइटम, ठीक, सेलेक्टेड आइटम मेरे को दे दो जी, ठीक। अब उसके बाद C M D dot parameters dot add with value, उसके बाद मैं क्या कर दूंगा जी, at the rate gender, double quote में होगा ये, ठीक है, कॉमा। अब क्या करें जी, जेंडर के लिए हमने क्या ले रखा है, चेकबॉक्स ले रखा है, चेकबॉक्स ही ले रखा है ना हमने, तो चेकबॉक्स से हम कैसे डेटा निकालेंगे, if else का कंडीशन लगा के। यहाँ पे if else का कंडीशन लगाएंगे मजा नहीं आएगा, तो क्या करेंगे, गेट जेंडर नाम से एक फंक्शन यहीं पे हम कॉल कर देंगे, ठीक। और इस फंक्शन को क्या करेंगे हम, जनरेट कर देंगे, यहाँ पे क्लिक करके जनरेट मेथड क्लिक कर दिया। ये कहाँ जनरेट हुआ होगा, सबसे आखिरी में हुआ होगा, मतलब यहाँ देखिए हुआ है ये, ठीक। यहाँ पे एज अ ऑब्जेक्ट है, ठीक। मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट के जगह पे क्या करता हूँ, S T R I N G, string चाहिए था मेरे को जी, ठीक। रिटर्न क्या लिख दिया मैं, रिटर्न, पहले if else का कंडीशन तो लगा लूं, if मेल डॉट चेक्ड, ठीक, मेल डॉट अगर चेक्ड है तो क्या रिटर्न कर दो जी। यहाँ पे एक स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल बना लेता हूँ जी, डीम जेंडर इक्वल टू ये पास किया। आप यहाँ पे एज स्ट्रिंग भी लिख सकते हो जी ऐसे, ठीक है। मैं नहीं लिख रहा था इसलिए ताकि समय बचे, लेकिन बचा क्या फिर से लिखिए दिया मैं, ठीक है। तो जेंडर में क्या डाल दो जी, M A L E male डाल दो, ठीक है। अन्यथा क्या डाल दो जी, ये तो सी शार्प और बाकी लैंग्वेजेस का है रूल। या तो जेंडर में क्या डाल दो, अगर मेल नहीं चेक है तो फीमेल ही चेक होगा ना, तो फीमेल डाल दो इधर, ठीक। और इधर क्या करो, जेंडर को कर दो रिटर्न, ठीक। ये लाइन आपको समझ में आया। यहां पे चेक करेगा कि मेल चेक्ड है, चेक्ड इक्वल टू चाहो तो यहां पे आप ट्रू कर दो समझने के लिए, ऐसे चेक करेगा कि क्या male checked equal to true है, तो मेल को जो है सेट कर देगा जेंडर नाम के वेरिएबल में, अन्यथा जेंडर में फीमेल डाल देगा और इसी जेंडर को रिटर्न करेगा। तो रिटर्न करेगा तो कहाँ जाएगा, यहाँ पे आएगा। तो मान लीजिए कि मेल जो है चेक्ड था तो जेंडर में आ जाएगा मेल, और ये वाला जेंडर रिटर्न होकर के यहाँ आ जाएगा और यहाँ पे क्या लिखा जाएगा, मेल। अगर फीमेल सेलेक्टेड होगा तो फीमेल वैसे ही आ जाएगा, ठीक है जी। क्लियर है इतना आप सबको? आगे चलें।
सर आप मतलब कुछ भी करते नीचे अपने आप चेंज हो जाता है।
हाँ नहीं समझा मैं,
आप जैसे कि अभी जेंडर दिया उसमें कुछ और दिए थे ना, यहाँ पे खुद ही चेंज हो जाता है।
मैं नहीं समझ पा रहा हूं
मतलब अभी गेट जेंडर नहीं है ना यहाँ पे, प्राइवेट
ये। अच्छा
प्राइवेट फंक्शन में वो अपने आप चेंज हो जाता है।
ये वाला एक गेट जेंडर नाम का मैंने एक फंक्शन बनाया है, इसका नाम कुछ भी हो सकता है, ठीक।
हाँ सर, तो आप यहाँ पे थोड़ी ये बनाए थे।
मैंने यहां पे फंक्शन को बनाया है और यहां पे फंक्शन को कॉल करा है, ठीक। तो ये जब फंक्शन कॉल होगा तो कोई एक सिलेक्टेड होगा ना भाई, कोई एक तो जेंडर सिलेक्टेड होगा, या तो मेल सिलेक्टेड होगा या तो फीमेल सिलेक्टेड होगा। अगर मेल सिलेक्टेड होगा तो यहाँ पे अपने आप क्या रिटर्न कर देगा, जैसे जेंडर में यहाँ पे मेल चला जाएगा, जाएगा ना रिटर्न, और जेंडर में मेल चला जाएगा, और रिटर्न हम क्या कर रहे हैं जेंडर, तो यहाँ पे मेल आ जाएगा, ठीक। मान लीजिए कि मेल सिलेक्टेड नहीं था तो मेल यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा ना, तो जब ये फॉल्स होगा तो जेंडर में चला जाएगा फीमेल, तो जेंडर में यहाँ पे फीमेल चला जा रहा है, तो यहाँ पे फीमेल जेंडर में होगा और इस रिटर्न हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे फीमेल हो जाएगा, ठीक है। जो चेक्ड होगा, ठीक है, मेल चेक्ड होगा तो यहाँ पे मेल आ जाएगा, और मेल चेक्ड नहीं होगा तो यहाँ पे अपने आप जो है फीमेल आ जाएगा, ठीक। और कुछ पूछना है किसी को? चलिए जी, सब तेजस्वी लोग हैं, ज्ञानी लोग हैं, काय के लिए पूछेंगे। अब जो यहाँ पे मैंने खाली खाली छोड़ रखा है ना, यहाँ सब पे मैं क्या करूंगा जी, इसी को कॉपी और पेस्ट करूंगा, ठीक। तो पहले फर्स्ट नेम है तो यहाँ पे मैंने पहले सेट करा है फर्स्ट नेम को, और फिर यहाँ पे सबसे पहला मैं फर्स्ट नेम ही हम देंगे, और फिर यहाँ पे मैं लास्ट नेम दे दूंगा ऐसे, ठीक है। लास्ट नेम के बाद क्या है, यहाँ पे फादर नेम है, तो लास्ट नेम के बाद मैं भी यहाँ पे क्या कर दूंगा जी, फादर नेम डाल दूंगा ऐसे। फिर मैं यहाँ पे आऊँगा, ठीक है, मदर नेम को कर लूँगा कॉपी, और फिर इधर से क्या कर लूँगा जी, मदर नेम को डाल दूंगा। तरीके इसको और भी हैं इंसर्ट करने के, लेकिन मैं जो आपको थोड़ा ज़्यादा समझने में आसान हो वही मैं बता दे रहा हूँ जी। यहाँ पे ऐसे कर देंगे, यहाँ पे कॉन्केटिनेट भी करके हम डाल सकते थे, लेकिन मैं कॉन्केटिनेट वगैरह नहीं कर रहा हूँ। कॉन्केटिनेट करूँगा आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, इसीलिए मैं सीधा इसी को कर देता हूँ यहाँ पे कॉपी और पेस्ट, ठीक है जी। डेट ऑफ एडमिशन को किया था क्या कॉपी, हो गया। यहाँ पे कर देता हूँ जी कोर्स, सबसे आखिरी में क्या कर दूंगा जी, जेंडर। तो यहाँ पे मैंने कर दिया जेंडर, ठीक हो गया। इसके बाद हमको क्या करना पड़ेगा, कनेक्शन को ओपन करना पड़ेगा, C U N N dot open, क्योंकि ये कनेक्टेड आर्किटेक्चर है। फिर C M D dot execute non query करना पड़ेगा, क्योंकि हम डेटाबेस में डेटा इंसर्ट कर रहे हैं। जैसे ही एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी एग्जीक्यूट हो गया, उसके बाद हम क्या कर देंगे जी, कनेक्शन को क्या कर देंगे, क्लोज। क्लोज नहीं करेंगे तो क्या होगा, मैंने बता दिया था आपको, किसमें बताया था, कभी ना कभी तो डिलीट के केस में बताया था मैं आप लोगों को। अब इसके बाद हम मैसेज बॉक्स में क्या दे देंगे जी, मैसेज बॉक्स ऐसे, और इसमें पहला पैरामीटर दे देंगे रिकॉर्ड सेव्ड, ठीक, रिकॉर्ड सेव्ड हो गया। दूसरा पैरामीटर में क्या दे देंगे जी, ये दे देंगे इंफॉर्मेशन। उसके बाद क्या दे देंगे हम, इसके बाद क्या दे दें, इन डेटा सेव ही दे देता हूं मैं यहाँ पे भी, ठीक है, ऐसे। चलिए जी, तो प्रोग्राम को रन करके हम देख लें जी कि डेटाबेस में डेटा इंसर्ट हो रहा है या कुछ एरर आ रहा है। देख लेते हैं, देखने में क्या जाता है। एफ नेम में हम कुछ भी दे देते हैं जी, एल नेम में भी कुछ भी दे दिया हमने, फादर नेम में भी कुछ भी डाल देते हैं, मदर नेम में भी कुछ भी डाल देते हैं, ठीक है। इसमें डेट ऑफ बर्थ को क्या दे देते हैं, बोल देते हैं भाई कि थोड़ा सा इधर आ जाते हैं, ठीक है, सात जनवरी हो गया। इधर आता हूँ मैं, इधर पे कर देता हूँ उन्नीस तारीख, क्लास में ले लेता हूँ जी डी सी ए, इसको कर देता हूँ मेल कर देता हूँ, सेव बटन पे click. Oh no, please select image बोल दिया है तो मजा नहीं आया, ठीक है। चलिए हम इमेज एक तो सेलेक्ट कर लेते हैं। इमेज को तो हमने सेव करा नहीं है, पर सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है,
सर एरर आ गया क्या?
नहीं एरर नहीं आया है, बोल रहा है कि सेलेक्ट करो फोटो, तो मैं सेलेक्ट करके फिर सेव बटन पे क्लिक करा। अब एरर आना होगा तो आएगा, नहीं आना होगा तो सेव होगा। एक अब मेरे एरर आ गया जी, ये बोल रहा है कि data type mismatch in criteria expression, ठीक है। अब ये कहाँ पे डेटा टाइप इसको मैच नहीं किया, ये तो हमको समझ में नहीं आ रहा है जी कि कहाँ पे नहीं मैच किया। आप लोगों को समझ में आ रहा है क्या? क्यों? हम्म
Sir gender,
अच्छा, जेंडर में मैच नहीं कर रहा है, लेकिन मेरे को तो ऐसा लग रहा है कि जेंडर में भी मैच कर रहा होगा।
sir get gender gender है।
नहीं नहीं, वो तो सही है। View details, data count zero. देखते हैं जी एक एक ठो कोड को। बंद हो जा भाई तू। डेटा में ये आ गया, डेट ऑफ बर्थ में ये आ गया, हटना, इसमें डी सी ए आ गया जी।
सर यहाँ पे अपने आप दिख रहा है।
जेंडर में है, हमने सेलेक्ट कर रखा है ना डी सी ए, तो यहाँ पे आ गया, ठीक है। नीचे जाते हैं, इधर कुछ आया है क्या? स्ट्रिंग तो डेटा टाइप मिसमैच इसको यहीं हो गया। चलिए इसको खोजते हैं आराम से, तब तक इसको रोक के रखता हूं मैं थोड़ी देर, ठीक है। चलिए जी, अच्छा इसमें मैंने जो है ए ब्लैंक है तो इसका कस्टम फॉर्मेट मैंने सेट कर दिया था, ठीक। इसमें लेकिन कस्टम फॉर्मेट मैंने सेट नहीं किया था ना, इसमें मैं सेट नहीं किया था, लापरवाही से छोड़ दिया था। तो इसीलिए जो है access में जो, तो इसमें जो कस्टम फॉर्मेट किया था उस फॉर्मेट को तो ये access ले लेगा, पर इसमें जो ये लंबा चौड़ा लिखा है ना, इस फॉर्मेट को नहीं लेगा। तो हमने जो कोड इस डेट टाइम कंट्रोल के लिए करा है वही कोड इस डेट टाइम कंट्रोल के लिए भी करना पड़ेगा। तो क्या करेंगे जी, डबल क्लिक कर देंगे, ठीक है, और चले जाएंगे उस वाले डेट टाइम कंट्रोल पे। यहाँ पे कस्टम फॉर्मेट हमने वैल्यू चेंज इवेंट में लिख रखा था, इसमें भी हम चेंज इवेंट में लिख देंगे कि ये डेट टाइम फॉर्मेट हो जाए, ठीक। ये ब्लैंक कैसे हुआ है पिछला रिकॉर्डिंग में आप देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा। पिछले लेसन में तो मैंने ब्लैंक करना बता ही दिया है, ठीक है। अब इसका जैसे ही वैल्यू चेंज इवेंट होगा तो इसका कस्टम फॉर्मेट भी बदल जाएगा, ठीक, तो हमारा काम बन जाएगा, ठीक है जी। तो बाकी चीजें अब सब ठीक ठाक है। अब हमें क्या करना चाहिए जी, बाकी कनेक्शन इधर ओपन है, ठीक है। बाकी यहाँ पे मैंने आपको बताया भी था कि सिंगल कोट में कब देंगे, जब स्ट्रिंग डेटा को इंसर्ट करना है तो हम सिंगल कोट में देंगे, मैं बताया था, लेकिन मैं ही बाद में भूल गया ये चीज, ठीक है। तो ये स्ट्रिंग डेटा तो नहीं है ना, स्ट्रिंग डेटा तो इस टेक्स्ट प्रॉपर्टी में आ जाएगा और वही डेटा इसमें सेट कर दिया जाएगा। ये स्ट्रिंग डेटा तो नहीं माना जाएगा ना, सेट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहां से जो है डुअल कोट हम हटा देंगे, ठीक, क्योंकि यहाँ पे जो भी हम लिखेंगे, अगर यहाँ पे हम सिंगल कोट में लिख देंगे तो एज it is जो है डेटाबेस में इंसर्ट हो जाएगा, सिंगल कोट को स्ट्रिंग मान लिया जाएगा कि ये स्ट्रिंग है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था पहले, लेकिन मैं खुद ही भूल गया था जी और मैंने गलती से लिख दिया, तो ये सब को मैं हटा देता हूँ जी, ठीक है। ऐसे हटा दूंगा इन सब को, ठीक है, ऐसे ऐसे हट गया सारा। चलिए जी, सब कुछ हट गया, कनेक्शन ओपन हुआ, कनेक्शन क्लोज हो गया। देखते हैं जी डेटाबेस में डेटा इंसर्ट करके।
ऐड किया। फर्स्ट नेम में क्या दे दें जी, कुछ बताओगे आप लोग? राम दे देते हैं, लास्ट नेम में श्याम दे देते हैं, फादर नेम में मोहन दे देते हैं। अब यूट्यूब पे कोई देख रहा होगा तो भड़क मत जाना भाई, ठीक है। मैं तो कुछ भी दे ही दे रहा हूँ। इसमें क्या दे दूँ? मदर नेम में कुछ बताइए, मदर नेम कुछ भी दे देता हूँ, ठीक है, कुछ भी, ठीक है। अब ओ नो, मैंने कॉपी पेस्ट तो मारा कोड को, लेकिन डेट टाइम कंट्रोल का मैंने नाम नहीं बदला, मैंने बहुत गलतियां किया, क्या मैं बताऊं। इसका नाम तो डेट ऑफ एडमिशन था ना उसका, मैं ये भूल कर दिया जल्दीबाजी में, समय बचाने के चक्कर में। नो प्रॉब्लम जी, फिर से रन कर देंगे जी, ठीक है। तो वही लिख देता हूं मैं राम, यहाँ पे कुमार लिख देता हूँ जी, यहाँ पे लिख देता हूँ श्याम, मदर नेम में कुछ भी लिख देता हूँ, लिख देता हूँ, क्या लिख दूँ जी,
सीता
सीता लिख दूँ, छोड़ दो हटाओ, कुछ भी हम लिख देते हैं। इसमें मैं क्या लिख दे दूँ जी, वैल्यू में इसमें लिख देता हूँ यही। लेकिन कस्टम फॉर्मेट तो हमने चेंज करा था ना, ये बदला क्यों नहीं अभी तक? शायद फिर से मैं जल्दीबाजी में कुछ और कोड कर दिया क्या। सेव हो जाएगा डेटाबेस में तो मान लेंगे कि हमने सही कोड करा था, नहीं सेव होगा तो मान लेंगे कि गलत कोड करा था। अच्छा सही है लिखा था, ठीक है। चलिए जी, मैं यहाँ पे कर दूंगा क्लोज और इसको भी कर देता हूँ बंद, ठीक है। हो गया है, इंटरनली वो कोड को फॉर्मेट कस्टम फॉर्मेट लगा दिया है, ठीक है। लेकिन हमने इधर प्रॉपर्टी में कस्टम फॉर्मेट सेलेक्ट नहीं किया था ना, इसीलिए हमको दिखा नहीं हो, ठीक है। तो my computer documents और डॉक्यूमेंट्स में मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, आ गया है जी ये, ठीक है, ये सारा आ चुका है, ठीक है। तो क्लियर है जी इतना? कुछ पूछना है तो जी पूछ लीजिए आप लोग। मैं इसको क्या करता हूँ कि यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, फॉर्मेट कहीं होगा तो, ठीक है।
यहाँ पे फॉर्मेट में लॉन्ग ही है ना, इसीलिए जो है यहाँ पे हमको दिखा नहीं। इसको मैं कस्टम ही ले लूँगा और कस्टम फॉर्मेट में एक स्पेस दे करके छोड़ दूंगा। तो अब जो है वैल्यू इसमें चेंज होगा, ठीक है, तब जो है इसका जो डेट टाइम है वो सही से आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए आ गया, तो इसमें अब आ जाया करेगा। तो यही मैंने गलती कर दिया था ना। तो कुछ पूछना है तो आप लोग पूछ लीजिए जी, ठीक है। यहाँ पे आप चाहें तो यूजिंग कीवर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे डीम को मैंने हटा दिया और लिख दिया यूजिंग, ठीक। और सबसे आखिरी में यहाँ पे मैं आके लिख दूंगा जी एंड यूजिंग, यहाँ पे जहाँ पे कनेक्शन क्लोज किया हूं ना, यहाँ पे एंड यूजिंग लिख दूंगा, तो ये कनेक्शन को बंद करने का जरूरत नहीं है, ठीक। यूजिंग स्टेटमेंट का इस तरह से इस्तेमाल कर लेंगे। जैसे ही एंड यूजिंग में पहुंचेगा तो अपने आप ये जो ऑब्जेक्ट बना है ये खत्म हो जाएगा। फिर यहाँ पे मैंने यूजिंग का कीवर्ड का इस्तेमाल करा और फिर मैं क्या करूंगा, जैसे ही कमांड यहाँ पे एग्जीक्यूट हो गया, यहाँ पे कमांड एग्जीक्यूट हो गया, इसके बाद हमको जरूरत नहीं है कमांड का, तो यहीं पे जो है एंड यूजिंग में कर दूंगा, तो यहाँ पे कमांड भी खत्म हो जाएगा, कमांड का ऑब्जेक्ट भी। तो ये है जी यूजिंग स्टेटमेंट, इसका इस्तेमाल ऐसे किया जाता है, ठीक है। ये है मैसेज बॉक्स, इसमें आप क्या करिए, इसको यहाँ से कट करिए और एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी क्या करता है, जैसे मान लीजिए डेटाबेस में एक एक रिकॉर्ड इंसर्ट हो गया तो वन रिटर्न करेगा, तो वन का माने ट्रू मान लीजिए आप, या फिर इसको इक्वल का साइन से वन से कंपैरिजन कर लीजिए, यहाँ पे लिख दीजिए if then ये, और यहाँ पे ये पास कर दीजिए मैसेज। अब जो है ये कोड ठीक हो गया, ठीक है। ऐसे ही आप लोग जो है काम कर लिया करेंगे, ठीक। तो इसमें कुछ पूछना है किसी को? नहीं पूछना है। पूछना है तो जी पूछ लीजिए, नहीं पूछना है तो मैं कुछ भी यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ जी, मेरे पास नहीं है कुछ उस तरह का रियल डेटा अभी। यहाँ पे मैं आके सिलेक्ट कर लेता हूँ ये, यहाँ पे मैं आ करके सिलेक्ट कर लूँगा ये, यहाँ पे आके मैं ये कर लूँगा। फोटो भी कुछ सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं। फोटो के लिए मैंने अभी कोई कोड नहीं लिखा है, सेव हो गया जी रिकॉर्ड, ठीक है। तो फोटो के लिए भी हम लिख देंगे कोड,
नहीं सर, इतना
अभी नहीं लिखे फोटो का।
सर इतना थोड़ा सा दिखाएंगे आप?
ठीक है, फोटो के लिए कल कोड लिख देंगे, ठीक है। अगर आप कहते हैं तो हम कल ही कोड लिखेंगे जी फोटो के लिए। दूसरा भी डेटा इंसर्ट हो गया है, ठीक है, तो देख लीजिए आप। तो मैं बंद कर देता हूँ।
आप बोले फोटो पे कुछ और काम करेंगे।
क्या
इसलिए से एक्सेस पे जाके फोटो का आप कुछ और काम करेंगे।
और जहाँ पे फोटो में कॉलम का नाम दिया हूँ वहां पे कुछ और नाम देना है, हो जाएगा क्या?
वो कुछ और काम करने वाले थे आप, वहाँ पे कुछ और करने वाले थे।
नहीं, फोटो जो सेट वहां पे फोटो का जो कॉलम है ना, वहां पे फोटो स्टोर किया जाएगा। तो वही मैं बताने वाला था कि कैसे स्टोर किया जाएगा, तो उसके लिए भी फंक्शन बनाना पड़ेगा मेरे को, तो कल देख लेंगे, ठीक है। अगर आप अगर आप कहते हैं तो कल देख लेंगे, और क्या, ठीक है। तो इसमें कुछ पूछना है आप लोग को? मैंने सबसे पहले यहाँ पे कनेक्शन बनाया, फिर मैंने क्या किया, एक कमांड जो है मैंने तैयार किया यहाँ पे बना के। पहला पैरामीटर में मैंने एसक्यूएल का कमांड दे दिया है ये वाला, और इसका दूसरा पैरामीटर में कनेक्शन का ऑब्जेक्ट दे दिया, जो कनेक्शन का ऑब्जेक्ट यहाँ पे मैंने बनाया था। फिर उन सब का पैरामीटर यहाँ पे ऐड करा, पैरामीटर ऐड करने के बाद यहाँ पे कनेक्शन ओपन करा मैंने, फिर एग्जीक्यूट नन क्वेरी, क्वेरी को यहाँ पे फायर कर दिया मैंने। जब फायर सक्सेसफुली हो गया, डेटाबेस में डेटा इंसर्ट हो जाएगा, तो एक रिटर्न कर देगा ये, क्योंकि एक ही रिकॉर्ड इंसर्ट होगा ना, तो एक रिटर्न कर दिया, मतलब सक्सेसफुल डेटाबेस में डेटा इंसर्ट हो गया। तो मैंने मैसेज दे दिया, इंड if यहाँ पे हो गया। यहाँ पे इंड यूजिंग कमांड वाला है, यहाँ इसके आगे कमांड का ऑब्जेक्ट खत्म हो जाएगा, यहाँ पे कनेक्शन का ऑब्जेक्ट खत्म हो जाएगा जी। तो इसमें और कुछ पूछना चाहते हैं आप तो पूछ लीजिए, और नहीं पूछना चाहते तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। चलिए, जब आप कहते हैं तो बाकी हम कल देख लेंगे। तो फोटो वगैरह अगर आप खींचना चाहते हैं तो खींच लीजिए। फोटो खींचना है किसी को? नहीं खींचना है, ठीक है जी। ये कोड है जेंडर वाला, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और, जैसे मान लीजिए मैंने दो ठो डेट टाइम पिकर लिया, तो दो ठो डेट टाइम पिकर के लिए मैंने मैनुअली कस्टम फॉर्मेट वगैरह दे दिया हूँ मैं, ठीक है। लेकिन मान लीजिए दस ठो डेट टाइम पिकर होता तो क्या दस बार मैं ऐसा ही करता? ये तो बहुत गलत है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि कस्टम कंट्रोल हम डेट टाइम का बना सकते हैं, ठीक है। वो कैसे बनेगा मैं आप लोगों को नहीं बता रहा हूँ, अगर जानने का इच्छा होगा तो आप लोग पूछ लीजिएगा, मैं बता दूंगा आपको स्पेशली, ठीक है। तो कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए, और नहीं पूछना है तो बंद कर देंगे जी हम यहाँ से।
मैं इन सब कोड को फोल्ड कर देता हूं जी। ये देखिए, जैसे ही सेव बटन पे क्लिक करते हैं तो ये वाला इवेंट चलता है ना, इस इवेंट के अंदर पहले वैलिडेट मेथड चलता है, फिर उसके बाद जो है इंसर्ट डेटा का फंक्शन चलता है। ठीक, चलिए तो बंद कर दूंगा अब मैं, कुछ पूछना है किसी को? बंद कर दूं? ठीक है जी, बंद ही कर देता हूं फिर।